तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों तो मेरी तरफ से आप सभी लोगों को happy Diwali, wish you very happy Diwali. दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ सैमसंग के मोबाइल में, सैमसंग वन यूआई में एक एडवांस सेटिंग का एक ऑप्शन होता है सेटिंग के अंदर, उसके अंदर कुछ ऐसे hidden features होते हैं जिसका बहुत सारे यूज़ है और बहुत फायदे की चीज़ होती है। बहुत सारे लोग उसको जानते भी नहीं है, उस फीचर्स को कैसे इनेबल करते हैं और क्या यूजेस है। तो एक एक चीज़ का डिस्क्राइब करने वाला हूँ, कैसे इनेबल करेंगे, क्या उसके यूज है और क्या फायदे होते हैं। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे दोस्तों। तो आगे चलते हैं। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों इस फीचर के लिए आपको सबसे पहले आपको करना क्या होगा, इस फंक्शन को देखने के लिए आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है एक्सेसिबिलिटी का। आप देखेंगे यहाँ पर सबसे ऊपर बाहर मिलेगा जनरल मैनेजमेंट के नीचे एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन, आपको उसके अंदर जाना है। एंड नीचे की तरफ आएंगे, आपको यहाँ दिखने वाला है एडवांस सेटिंग का ऑप्शन। आप जैसे ही एडवांस सेटिंग में ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको ऑप्शन मिलने वाला है साइड एंड वॉल्यूम अप की। आप देखेंगे दोस्तों ये पहले तो बाय डिफॉल्ट ऑफ रहता है, आप इसको ऑन करेंगे तो नीचे आपको बहुत सारे फंक्शन मिलने वाले हैं। आप चाहें तो कोई सा भी ऑप्शन इसमें इनेबल कर सकते हैं, तो उसका बहुत अच्छा फायदा है। आप ऊपर देखेंगे open a selected accessibility setting by quickly pressing the side volume key and at the same time. ये आपको बताया है इसको कैसे इनेबल करते हैं। तो होता क्या है दोस्तों, मैंने यहाँ पर सेट कर रखा है म्यूट ऑल साउंड, मतलब अगर मैं यहाँ पर प्रेस करूँगा दोनों की को साथ में तो साउंड जो है पूरी तरह से बिल्कुल जीरो हो जाएगा। मैं वॉल्यूम कुछ भी चलाऊंगा तो वॉल्यूम नहीं आने वाला है। तो उसको इनेबल कैसे करते हैं और उस ऑप्शन को कैसे इनेबल करें, इसके लिए आपको करना क्या है, ये पावर की का और वॉल्यूम अप की को दोनों को आपको प्रेस करना है क्विकली। क्विकली प्रेस करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको यहाँ पर दिख जाएगा नोटिफिकेशन में, आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर दिख रहा होगा mute all sound is on, मतलब आपका जो फीचर आपने करा था वो ऑन हो चुका है, डेफिनेटली ऑन हो चुका है। अब क्या होगा क्या, अब मैं यहाँ पर कोई भी या फिर आप यूट्यूब पे बोल लो या कहीं भी जाके मैं कोई वीडियो भी प्ले करूँगा ना, मैं अपनी एक वीडियो प्ले कर लेता हूँ, मैं आपको बता देता हूँ कैसा ये काम करता है। तो लाइक ये मेरी वीडियो है, आप देख सकते हैं वीडियो मैं प्ले कर रहा हूँ, प्ले होने के बाद भी कोई साउंड नहीं आएगा, कोई साउंड नहीं आ रहा है। अगर मैं वॉल्यूम अप की भी करूँगा तो यहाँ पर साफ साफ नोटिफिकेशन में दिख रहा होगा फ़ोन का म्यूट, आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरे mute all sound turn on, जब तक वो ऑफ नहीं होगा जब तक ये साउंड अप नहीं होगा। तो ये बहुत अच्छा काम का फीचर है। कभी कभार क्या होता है, अगर आप कुछ अनम्यूट करना चाहते हैं तो ये बहुत क्विकली काम आ जाता है। उसको वापस आपको अन वो करना हो या बोल सकते हैं रिमूव करना हो म्यूटेड से, तो आपको कुछ नहीं करना है, वापस पावर अप की प्लस वॉल्यूम अप की को आप दबाएंगे तो यहाँ पर ये ऑप्शन बंद हो जाएगा। तो बहुत ही यूज़फुल फीचर, मुझे बहुत काम का फीचर लगा। इसमें बहुत सारे आपको फीचर्स मिल जाएंगे। आप देखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर accessibility, voice assistant, universal switch, magnifier window, ये ज़्यादा यूज़ नहीं है। मोस्ट यूज जो फीचर है म्यूट ऑल साउंड, जो मैंने आपको बताया दोस्तों, बहुत अच्छा फीचर मुझे लगा। उसके बाद जो नीचे की तरफ आएंगे वॉल्यूम अप की एंड डाउन की का जो ऑप्शन है, यहाँ पर आपको वॉल्यूम असिस्टेंट का ऑप्शन मिल रहा है। ये बाय डिफॉल्ट रहता है, आप चाहें तो उसको यहाँ से हटा भी सकते हैं, यूनिवर्सल स्विच कर सकते हैं एंड दूसरा ऑप्शन भी आपको मिल रहा हो, पर यह भी कोई काम का नहीं है। अगर वॉल्यूम असिस्टेंट आपने देखा होगा जब किसी को कैसे इनेबल, वॉल्यूम असिस्टेंट वो होता है टेक्स्ट टू स्पीच वाला, जिस पर भी आप क्लिक करेंगे वो स्पीच करेगा, तो ये कोई काम का है नहीं, तो इसको आप स्किप कर सकते हैं। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, आपको मिलेगा फ्लैश नोटिफिकेशन का ऑप्शन, ये बहुत अच्छा है। अगर आप चाहते हैं कि आपके मोबाइल पे कॉल या मैसेजेस आए तो आप फ्लैश नोटिफिकेशन आपकी ब्लिंक करें, तो आप इसको इनेबल कर सकते हैं। और ऊपर मिल रहा है आपको दो स्क्रीन मिल रहा है, camera flash and screen flash. Camera flash में क्या होगा, तो ये वाली फ्लैश जो रहती है अपनी पीछे डिस्प्ले, ये कैमरे पे ये वाली फ्लैश जलेगी, और जो नीचे लिखा है स्क्रीन फ्लैश, मतलब स्क्रीन जो है ऐसे आप ऊपर देख सकते हैं ये कैमरा फ्लैश है, इधर जाएंगे तो ये स्क्रीन फ्लैश है, आपको दिख रहा होगा ये स्क्रीन फ्लैश है। आप जोन सी चाहें यहाँ पर, जैसे ये मैंने स्क्रीन फ्लैश करा उसको प्रीव्यू में कर दिया, ये आप देखेंगे ऐसी स्क्रीन फ्लैश होना चालू हो जाएगी। तो ये है इसका प्रीव्यू। और अगर आप मैं इसमें कैमरे में करूँगा ये कैमरा फ्लैश में, तो आप ये देखिएगा ये कैमरे का भी फ्लैश, अब ये देखिए इसको मैं फिर दोबारा प्रीव्यू कर देता हूँ, ये कैमरे की फ्लैश भी ऐसे प्रीव्यू में काम करेगी। तो ये ऐसा काम करता है। अगर आप चाहते हैं नोटिफिकेशन पे, कॉलिंग पे, तो ये भी आप इसको इनेबल कर सकते हैं। उसके बाद जो नीचे ऑप्शन मिलने वाला है नोटिफिकेशन रिमाइंडर, ये भी एक काम का फीचर है। कभी कभार क्या होता है, आप कहीं ऑफिस में या स्टूडेंट्स हैं, तो अगर आप पढ़ रहे हो, होता क्या है कुछ ऐसे आपके नोटिफिकेशन रहते हैं, उस टाइम आप नहीं रीड कर पाते और बाद में भूल जाते हैं कि नोटिफिकेशन आया था। तो ये नोटिफिकेशन रिमाइंडर बहुत काम की चीज़ है। इसमें क्या होगा, अगर आप चाहते हैं कि कोई का भी, जैसे मान लो व्हाट्सएप पे मैसेज है या नॉर्मल ऐप में कहीं भी मैसेज आया हुआ है या कॉल ड्रॉप हुआ है आपका या मिस कॉल आया हुआ है, तो आप एवरी पाँच मिनट या दस मिनट का एक रिमाइंडर सेट कर सकते हैं और वाइब्रेट या साउंड भी सेट कर सकते हैं। और साथ में क्या होगा, हर तीन चार मिनट बाद, जैसे आपने पाँच तीन मिनट का लगा के रखा है, हर तीन बार आपको रिमाइंड करेगा कि आपके पास कोई पेंडिंग नोटिफिकेशन पड़ी है, आप उसको रीड कर लीजिए या उसको वहाँ से स्किप हटा दीजिए, नहीं तो आपको बार बार वो नोटिफिकेशन करता रहेगा। आप यहाँ पर पर्टिकुलर एक, एक ऐप भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि उस ऐप के लिए ही आपको नोटिफिकेशन करे और अनदर ऐप के लिए नहीं करे, तो ये उसमें भी काम करता है। आप यहाँ पर वाइब्रेट प्ले साउंड भी कर देंगे तो आपको साउंड करके बताएगा कि कुछ ना कुछ आपके पास अनरीड या अननोटिफिकेशन जो आपने नहीं रीड करी वो आपके पास पड़ी है। तो ये भी बहुत अच्छा फीचर है, आप इसको यूज़ करके देखेंगे, बहुत मज़ा आने वाला है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों please like share and comment जरूर करें। और अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है, Subscribe करना ना भूलें। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।